हेलो दोस्तों, phd का एक नया नोटिफिकेशन स्टार्ट हो गया है जो कि IIIT Hyderabad से है। दोस्तों, इन्होंने विंटर सेशन के लिए आवेदन मांगा है 2024-25 सेशन के लिए। दोस्तों, सबसे पहले इन्होंने यहाँ पर इंपॉर्टेंट डेट्स की बात करें तो 16 अक्टूबर से ये फॉर्म स्टार्ट हो गया था और 15 नवंबर इसकी लास्ट डेट बताई गई है। और दोस्तों, इन्होंने काफ़ी सारे सब्जेक्ट बताए हैं जिसके अंदर के आवेदन मांगे गए हैं। तो यहाँ पर PhD in computer science के अंदर ये देख सकते हैं, PhD in computer science and engineering के अंदर तो काफ़ी सारे स्पेशलाइजेशन है, जैसे कि cognitive science, computer system group, centre for security theory and algorithms, visual information, इस प्रकार से आप देख सकते हैं काफ़ी सारे रहने वाले हैं यहाँ पर। ऐसे PhD in electronics and communication engineering के अंदर बताया गया है, जिसके अंदर की V L I C, language technology वगैरह, और उसके आगे सिविल इंजीनियरिंग के लिए बताया गया है, उसके आगे कंप्यूटेशनल नेचुरल नेचुरल साइंसेज के लिए। दोस्तों, यहाँ पर आप रेगुलेशन भी इसका रीड आउट कर सकते हैं क्लिक here पर क्लिक करके। और दोस्तों, एलिजिबिलिटी की बात करें तो यहाँ पर एलिजिबिलिटी दी हुई है phd programme के लिए। कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग के लिए बताया गया है कि आपका इसमें B E, B tech, M E, M tech वगैरह की डिग्री हो, या एम एस सी मैथ से हो, या एम स्टेटिक्स हो, या एम सी ए हो की डिग्री हो सी एस सी के लिए। और ऐसे इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग के लिए बताया गया है। तो आप देख सकते हैं ये सभी डिग्री इसके सामने दी हुई है, तो ये आपके पास में होनी चाहिए। और आगे एडमिशन प्रोसीजर की बात की गई है कि आपका जो स्क्रीनिंग टेस्ट वगैरह होता है तो उसके लिए आपकी परफॉर्मेंस वगैरह देखी जाएगी। और यहाँ पर बताया गया कि आपके पास में कोई एग्जाम वगैरह हो, जैसे कि गेट, मेरिट, कोई स्कॉलरशिप वगैरह हो, C S R, U G C NET हो, और आपके रेलिवेंट एरिया से आपका सी वी वगैरह हो, एक्सपीरियंस हो किसी I T industry वगैरह से, तो ये सब लोग ही शॉर्ट लिस्ट किए जाएंगे इसके लिए। तो ये IIIT Hyderabad campus के लिए। और दोस्तों, आपका रिटन टेस्ट होगा यहीं पर ही, और टेक्निकल इंटरव्यू रहने वाला है। फाइनल सिलेक्शन ये आपके परफॉर्मेंस और इंटरव्यू के आधार पर ही होने वाला है। और दोस्तों, आपको अप्लाई किस प्रकार से करना है, तो ये आपको ऑनलाइन ही आवेदन करना है। तो ये दो पार्ट के अंदर रहने वाला है, रजिस्ट्रेशन फॉर्म और एप्लीकेशन फॉर्म। तो आपको ये इनकम्प्लीट एप्लीकेशन फॉर्म नहीं होना चाहिए, नहीं तो ये रिजेक्ट कर देंगे। ये लिखा हुआ है, डेस्क रिजेक्ट ही हो जाएगा। और एप्लीकेशन ओपन चल रही है, और एप्लीकेशन फ़ीस इसकी कुछ ज़्यादा ही है, क्योंकि IIIT के हिसाब से इसकी फ़ीस ज़्यादा है। दो हज़ार रुपये एप्लीकेशन आवेदन करने की फ़ीस बताई गई है, जो कि आपको ऑनलाइन ही पेमेंट करनी है। और ट्यूशन फ़ीस और फाइनेंशियल सपोर्ट भी यहाँ पर बताया गया है। तो आप देख सकते हैं कि फुल टाइम PhD कंटेंट के लिए यहाँ पर इकतीस हज़ार रुपये रहने वाले हैं। इकतीस हज़ार से पैंतीस हज़ार रुपये मिलेंगे आपको, ये मिलते हैं यहाँ पर सभी जो भी फुल टाइम के लिए आवेदन करते हैं। और यहाँ पर आपको पचास हज़ार रुपये दिए जाते हैं यदि कोई ये जो आ, आप इसके अंदर और आवेदन कर सकते हैं, कोई फेलोशिप स्कीम वगैरह रहती है गूगल, टी सी एस वगैरह की। और इंपॉर्टेंट डेट यहाँ पर फिर से बताई गई है कि पंद्रह नवंबर इसकी लास्ट डेट रहने वाली है। जो शॉर्ट लिस्ट किए जाएंगे उन कंटेंट उनकी लिस्ट बाईस नवंबर है। और इंटरव्यू जो शॉर्ट लिस्ट कंटेंट किए जाएंगे इंटरव्यू के लिए तो पाँच से छः दिसंबर रहने वाली है। अनाउंसमेंट किए जाएंगे सिलेक्टेड कंटेंट जो होंगे पंद्रह दिसंबर को, और जो सीट एक्सेप्ट करेंगे वो इक्कीस दिसंबर तक रहेगा। लास्ट डेट ये रिपोर्टिंग की पच्चीस दिसंबर रहने वाली है। आपको फिजिकल रिपोर्टिंग भी करनी होगी IIIT Hyderabad campus के अंदर तीस दिसंबर को, और आपकी क्लासेस दो जनवरी से स्टार्ट हो जाएगी, दो जनवरी दो हज़ार पच्चीस से। और दोस्तों, यहाँ पर कुछ क्वेरी वगैरह के लिए भी ईमेल एड्रेस वगैरह और मोबाइल नंबर दिए हुए हैं, तो आप इनसे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों ये है इसके बारे में इन्फॉर्मेशन। बाकी आपको ये कुछ और स्ट्रक्चर वगैरह देखना है और इन सब्जेक्ट से रिलेटेड देखना है तो आप इन पर क्लिक कर सकते हैं। और बाकी एलिजिबिलिटी या रेगुलेशन के लिए भी यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं। ये इसके बारे में इन्फॉर्मेशन दी गई है, आपको सभी इन्फॉर्मेशन एक ही पेज पर देखने को मिल जाएगी। बाकी आपको आवेदन करने के लिए ये एप्लीकेशन ऊपर कॉन्टैक्ट अस का भी दिया हुआ है, तो हम आपको दिखा भी देते हैं कि आपको आवेदन किस प्रकार से करना है। तो आपको नीचे आना है और यहाँ पर आपको नीचे ही देखने को मिल जाएगा आपको आवेदन किस प्रकार से करना है। एप्लीकेशन आर ओपन, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने नई विंडो ओपन हो जाएगी और ये आप देख पाएंगे कि यहाँ से आप न्यू रजिस्टर पर क्लिक करके इसको आवेदन कर सकते हैं। और दोस्तों रेगुलेशन देखने के लिए भी आप नीचे जाएंगे और वापस बैक जाने के बाद में आप यहाँ पर ऊपर रेगुलेशन दिया हुआ है, ये आपको हम दिखा देते हैं रेगुलेशन भी। दोस्तों ये देखिए दोस्तों, ये for academic regulation of PhD programme, तो आपको इस पर क्लिक करना है और आपके सामने रेगुलेशन इसका दिख जाएगा। तो दोस्तों ये रेगुलेशन बताया गया है, नीचे आप जाएंगे तो आपको पूरा दिख जाएगा। यहाँ पर पूरा रेगुलेशन आपको रीड आउट करने को मिल जाएगा। ये थीसिस क्रेडिट वगैरह क्या रहेंगे, सिक्सटी क्रेडिट रहने वाले हैं, रजिस्ट्रेशन वगैरह तक comprehensive एग्जाम रहेगा आपका। ये पूरा इन्फॉर्मेशन आपको देखने को मिलेगा, पूरा डिफेंस तक सारी आगे क्या है, तो ये भी आप रीड आउट कर सकते हैं यदि आपको रीड आउट करना है तो। तो दोस्तों ये है इसके बारे में इन्फॉर्मेशन। दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी होगी। यदि आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और आप हमसे Telegram पर भी जुड़ सकते हैं ऐसे ही phd से रिलेटेड नए अपडेट के लिए।